रक्तदान महादान होता है और आप लोग देखते हैं कि विश्व स्वास्त संगतन यानि कि डवलू एचों के द्वारा हर साल 14 जून को विश्व रक्तदाता दिवस यानि कि वर्ल्ड वलड डॉनर्ड डे भी मनाया जाता है कि लोगों में जागरूकता फेले लोग रक्तदान करें और जिससे बहुत सारी जिन्दिया बचाई जा सकें और ये भी याद रखिएगा बहुत सारे लोगों के मन में भरांतियां रहती है कि अगर हम खून दान करते हैं तो हमें खून की कमी हो जाएगी ऐसा बिलकुल भी नहीं है जितना आप लोग दान करते हैं उसके बाद वो बापस आ जाता है ठीक है तो ये भी आप लोग याद रखिएगा और 14 जून को ये आप देखते हैं कि विस्तो रक्तदान दिवस भी मनाया जाता है यानि कि वर्ल्ड बलड डॉनर डे मनाया जाता है अभी मैं इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि आप देखें कि कुछ समुदाए ऐसे हैं जिनने रक्तदान करने से रोका जाता है और इसमें खासकर आप लोग ने देखा होगा क्या देखा होगा कि LG BTQ का नाम आप लोग उने सुना होगा इसमें आप देखें जो समलेंगे गे, उभैलिंगी, ट्रांजेंडर, कुईर हैं जो आप देखते हैं सेक्स बरकर होते हैं उन्हें भी रक्तदान करने से रोकने की बात कही गई है और कापियत तक बिज्ञान भी ये कहता है तो इस मामले को पूरा समझ लेंगे इस मुद्दा ग्या बना हुआ है इस पर भी हम लोग बात कर लेंगे भारत में क्या इस्तिती है ये भी हम लोग देख लेंगे अगर आप लोग किसी गवर्मेंट एकजाम की तयारी कर रहे हैं तब आप से इस तरह के कुश्चन्स पूचे जा सकते हैं और अगर समाज के किसी बर्म को इससे अचूता रखा जाए रक्तदान से और अचूता इसलिए रखा जाए कि आप फला बरण की हैं और इसलिए आप रक्तदान नहीं कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं रक्तदान नहीं कर सकते हैं इतना ही नहीं, अगर इस पात पर विज्ञान भी कुछ हद तक मुहर लगाए, तो मन में सवाल उठाना लाजमी हो जाता है, और इस मामले को लेकर कैंसरकान ने अभी हाली में सुप्रिंग कोट में अपना जबाब दिया है, और सुप्रिंग कोट की बात करते हैं, तो हमारी स सेवा निवित्ती की उम्रे 65 साल रखी गई है, दरसल भारत में ट्रांजेंडर समलेंगिक लोगों और महला योन कर्मियों द्वारा रक्त दान पर पिती बंद है, इस पर ठंग जाम, संथा सिंग, बना महारसंग और अन्यमामले की माध्यम से सुप्रिंग कोट में एक दायरिकर्ट सुप्रिंग कोट को बताये कि ये सभी लोग HIV के लिए जोखिम युक्त सेड़ी में आते हैं, यानि कि कहने का मतला हुए कि इन लोगों पर जान्दा संभावना होती है कि HIV से संके में थोए, और इनको बिग्यानिक तत्थों के आधार पर रक्तदान करने की मन नहीं है, और यही नहीं, इस सभी हैपेटाइटरस B या फिर C के लिए भी जोखिम युक्त सेड़ी में आते हैं, HIV वाइरस के बारे में आप लोगों सुना होगा, इसके HIV वाइरस के बारे में, और इसे आप लोग क्या कहते हैं, इम्यूनो डिफेंसेंसी वाइरस की कारण ह होता है, ठीक है, तो यह भी आप लोग याद रखेगा, इससे आप लोगों को, और आप दिखते हैं कि क्या रहता है इसमें, HIV एक तरह का वाइरस है, जो हमारे इम्यून सिस्टम पर अटेक करता है, उसे कमजोर करता है, और यह वाइरस इम्यून सिस्टम पर इस समय तक मौत नहीं हो जाती है, तो यह भी आप लोग याद रखेगा, और जब कोई HIV से संक्मित होता है, तो उसका सरीज संकमणों और बीमारियों से नहीं लड़ पाता है, यानि कि आप देखी, पितीरोधक चमता उसकी घटने लगती है, तो यह भी परिसानी बनी हुई है, और इ सानीदिस नेशनल विलर्ड ट्रांस फ्यूजन काउंसिल और और नेशनल एड्स कंट्रोल औरगनाईजिसन की ओर से 11 एक्टूबर 2017 को जारी किया गया था, और इसका सीज़ाख है गाइडलाइन फोर विलर्ड डॉनेशन डॉनर सलेक्षन एंड विलर्ड डॉनर रेफरल 2017 क के नाम से, इस गाइडलाइन की कलोज बारे और इंक्याबन में ट्रांजेंडर समलेंगिक लोगों और महला योन कर्मियों द्वारा रक्तदान पर फितिवंद लगाया गया है, यह भी आप लोग याद रखेगा, खोन कौन नहीं दे सकता है, तो रक्तदान के लिए लोगो होनी चाहिए उनकी, वहीं उम्मदराज बीमार लोग और पैगनेंट या लिक्टे टिंग महलाएं खून नहीं दे सकती है, क्रॉनिक स्कीन डिजिज के महीरीज और 6 महीने पहले टेंटू करवाए लोगों का भी बिलड नहीं लिया जासता है, और टेंटू के बारे में डर रहता है कि सुई से योन बीमारी ना हो गई हो, और कुट्ता काटने पर अगर साल भर की भीतर रेवीज का टींका लिया हो, तो भी आप बिलड डॉनर नहीं हो सकते हैं, गाइडलाइन फोर बिलड डॉनर सेलेक्शन एंड बिलड डॉनर रेफरल 2017 के मताबिक डॉनेट किया जा रहा है खून, किसी भी फैलने बाली बीमारी से रहत होना चाहिए, कई बीमारियां हैं जो बिलड ट्रांस फ्यूजन से फैलती हैं, इसमें आप देखें HIV हो गया, हेपेटाइटिस B और C का संख्मण हो गया, और ऐसा माना जाता है कि LGBT Q को HIV और हेपेटाइटिस B और C के संख्मण का खट्रा जानदा रहता है, अब आप देखें किसी बीमार ब्यक्ति किसी वायरस से पीडिद ब्यक्ति का, donor का एक तर से आप देखें की रख्त लेकर किसी और को दिया जाएगा, तो उसे भी ये बीमारी वायरस हो सकता है, इसलिए आप देखते हैं ये रोखने क केलाज 12 और 59 को सम्मिधान के अनुछे 14-15 और 21 का उल्गन बताते हुए चुनोती दी है यह आप पहुंच गए हैं कहां सम्मिधान के भाग 3 में पहुंच चुके हैं और सम्मिधान का भाग 3 क्या कहता है मौलीक अदिकारों की बात करता है किसकी बात करता है मौलीक अधिकारों की और अगर अनुचेद 14 को आप लोग पढ़ें तो भिधी के समक्ष समता की बात की गई है कानून के सामने सब बराबर हैं अनुचेद 15 क्या करता है धारम धरम मूलवंस जाती लिंग या जनमिस्थान के अधर पर भेदभाव रोकने की बात की गई है अनुचेद 15 क्या कहता है यह कहता है प्राण और देहक सुतनता का सरक्षन की बात करता है और यह कह रहा है कि हमारे अधिकारों का हनन हो रहा है ठीक है यह आज का करता कि मुताबिक जेंडर आइडेंटी और सेक्सूल औरियेंटेसन के आधार पर इस तरह का प्रितीबंद पूरी तरह से मनमाना अनुचेत भेदभाव पूर्ण और अबिज्यानिक है दलील में कहा गया है कि कोविद 19 महामारी के दोरन कई ट्रांजेंडर वेक्ती जिनने रखत की आवस्ता थी वे गाइडलाइन के कारण अपने ट्रांस रिष्तेदारों या प्रिय सरकार क्या कहती है कि याजका पर जब सुप्रिंग कोड ने केंदर सरकार से उसका तरक पूछा तो सरकार ने बताया कि ट्रांजेंडर सेक्स वरकर हासिये पर बने रहते हैं और कलंक और ट्रांसमिस्टन रिस्क की बज़ए से समय पर उनका उप्चार नहीं हो पाता है और ऐसे में इन जनसंक्या संभूह में संक्मण का खतरा और बढ़ जाता है और ध्यान दीजे कि ट्रांसजेंडर उने कहते हैं जिनकी लेंगिक पहचान उनके जनम के पहचान से अलग होती है यानि पुरुस की तरह जनमा सक्स खुद को महला पाए या इसका उल्टा हो और और इसी तरह से आप देखें गे, लेस्बियन योनकर्भी भी हो सकते हैं और साइध इसलिए 1980 के दसक में ही इन लोगों द्वारा रक्तिदान पर पितिवंद लगा दिया गया था और वहाल केंद ने आंगे कहा है कि से विलड़ पाने के लिए प्राप्त करता का अधिकार डॉनेट करने वाली बेक्ति के अधिकार से जानदा महत्पूर है इसलिए सरकार ने एपितिवंद लगाया हुआ है यह हमारी सरकार की तरफ से जबाब दिया गया है अन्य देसों में इससे जुड़े नियम क्या है उन्हें भी देख लिजे अमेरिका में साल 2015 तक ट्रांस और गे लोगों के रक्तदान पर पीदी बंद था दिसंबर 2015 में इसमें थोड़ा बदलाओ किया गया और इन्हें इस सर्थ के साथ रक्तदान की परीमिशन दी गई कि उन्हें उन्हें पिछले 12 महिनों के दौरान एउन संबंद ना बनाये हो और कोरोना वायरस के बढ़ते की तरह का देखने को मिलता है सोईजयलेंड में एक साल तक योण समंद ना हो तभी समलेंगिक और ट्रांस रक्तदान कर सकते हैं कनाडा में कुछ नियम जानदा सकते हैं और वे मानते ही कि हाई रेस्क सेक्सूल वेहवियर बाली सैडी में योण बीमारियों का खत्रा भी ज जानदा होता है इसलिए इसकी स्क्रीनिंग जरूरी है उस्ट्रेलिया में ग्रेट ट्रांस लगाता और बिलर डोनीशन में भेदवाओ की सिकायत करते रहे यानि यहां भी तीन महीने वाला नियम लागू है अब यह आप देखें इतनी हमारे पास सकत नहीं है कि क्या कर सके कि बहुत जल्दी आप देखें जाच कर सकें कि उनके उनमें कोई वाइरस तो नहीं है कोई बीमारी नहीं तो नहीं है और उनका खून सेफ है या नहीं अगर इस तरह का कुछ टेकनोलोजी होती कोई तकनीक होती तो आसानी से उन्हें भी अधिकार दे सकते थे या फर अमे करता का भी तरक सही रहा है वहीं दोसरी तरफ आप देखें लोगों को सरक्षित प्राप्त करने का अधिकार भी है यानि जन्सवास्त के साथ खिलबार नहीं किया जा सकता है ऐसे मैं आप यह आदलात पर निर्वा करता है कि वो क्या फैसला सुनाती है तो इसके बारे में एक सामान जानकरी जरूर रखिएगा इस तरह की टॉपिक से कई बार आप देखते हैं प्रिलम्स हो मुख परिक्षा हो इंटर्वी हो कई भी किसी तरह का कुश्चन पूछ लेता है आपसे ठीक है और आपकी राय भी पूछ लेता है कई बार